तो भगत सिंह इस एस्से में कहते हैं कि क्योंकि महात्मा गांधी ने कुछ बोला है, ऐसा बोला है, या हमारे धर्मों में ऐसा लिखा है, हमारे शास्त्र में ऐसा लिखा है, तो ये तो मानना ही होगा तुम्हें और यही सच है। और अगर तुम नहीं मानोगे तो तुम घमंडी हो, अधर्मी हो, पापी हो। सो भगत सिंह कहते हैं अंग्रेजी में कि any man who stands for progress has to challenge the old norms and old faith. Hindi में अनुवाद कि अगर आपको आगे बढ़ना है ज़िंदगी में तो आपको पुराने तरीकों को चैलेंज करना पड़ेगा, पुराने तरीकों को सुधारना पड़ेगा, जो भी उनमें खामियां हैं वो ठीक करनी पड़ेगी। अगर आप उन्हीं को भगवान बना के बैठ जाओगे तो आप आगे कभी नहीं बढ़ पाओगे। ये भगत सिंह का कहना है। इस किताब में वो कहते हैं कि हर चीज़ को सच्चाई से तोलना चाहिए, हर चीज़ को रियलिटी से उसको जज करना चाहिए। कि जैसे कि कुछ कोई भी एग्जाम्पल लो, वो उन्होंने एग्जाम्पल इसमें दिया चार्ल्स डार्विन का, द थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन का। उन्होंने कहा कि हम अभी भी चौरासी लाख योनियों और उन सब की बातें करते हैं, जबकि सच्चाई ये है कि हम इवॉल्व हुए हैं धीरे धीरे। अलग अलग भगवान ने कुछ नहीं बनाया, अलग चिड़िया अलग बनाई, इंसान को अलग बनाया, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। हम इवॉल्व हुए हैं, एक छोटे से जानवर से बड़ा जानवर बना, फिर उससे बड़ा जानवर, फिर बंदर आया, फिर बंदर के बाद हम आए। तो उसमें कहते हैं ये होता है सच्चाई के करीब जाना, सच के साथ रहना, पुराने तरीकों को चैलेंज करना। ऐसे ही वो हर धर्म की बात करते हैं इस चीज। वो कहते हैं कि ब्लाइंड फेथ, अंधविश्वास इंसान के दिमाग को खोखला कर देता है, खराब कर देता है। कहते हैं टेस्ट बाय रीजनिंग, सच्चाई का एग्जाम। अगर कोई भी थ्योरी, कोई भी शास्त्र से आपने पढ़ा हो, कुछ भी पढ़ा हो, कहीं से भी पढ़ा हो, चाहे साइंस की किताब से पढ़ा हो, अगर वो सच्चाई के स्केल पे पास होती है, लॉजिकल रीजनिंग अगर वो सही में लागू होता है तो उसको रख लो, नहीं लागू होता तो उसको फेंक दो, मूव ऑन, उसको डिस्कार्ड कर दो, फेंक दो उसको, उस आइडिया को। ये भगत सिंह ने इस एस्से में बोला है। फिर वो बात करते हैं गरीबी की, क्योंकि हिंदू धर्म में तो ये भी बोला गया है कि गरीबी जो है वो अभिशाप है, यानी कि सजा है आपके पुराने कर्मों की। तो भगत सिंह बोलते हैं कि ठीक है, अगर वो पुराने कर्मों की सज़ा है तो इस जन्म में वो गरीब है, यानी कि इस जन्म में उसके पास पढ़ने के संसाधन नहीं है, आगे पैसे कमाने के संसाधन नहीं है, कुछ भी करने के संसाधन नहीं है उसके पास, हर किसी से कम कम रिसोर्सेज हैं उसके पास, तो वो क्या करेगा अल्टीमेटली? दोबारा चोर बनेगा, दोबारा डकैती करेगा, दोबारा ही वो करेगा पैसा कमाने के लिए, अगर कोई स्किल नहीं है उसके पास तो। तो मतलब ये तो फिर लूप में फंस गया। आप गरीब हो तो आपको आपको सज़ा मिली है पिछले कर्मों की, और अब अब वही दोबारा आप करोगे प्रोबेबली, मोस्ट प्रोबेबली, तो आपको यही सज़ा दोबारा मिलेगी। तो एक गरीब हमेशा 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 गरीब रहेगा। कह रहे कि भगवान पे बिलीव करना भगत सिंह ने में बोला है कि भगवान को पे बिलीव करना और भगवान की आरती उतारना और प्रे करना एक बहुत ही मतलबी काम है, बहुत ही सेल्फिश वर्क है। भगत सिंह ने बोला है इसमें कि आप अपनी पूजा कर रहे हो किसी की ताकि आपको अच्छी ज़िंदगी मिल सके, आपको स्वर्ग मिल सके, आपको अगली योनि में आपको वापस इंसान बनाया जाए या राजा बन सको आप। कह रहे आप इसलिए पूजा कर रहे हो, तो ये दुनिया का सबसे सेल्फिश काम है करना। कह रहे अगर इस चीज़ के लिए कोई तुम अच्छाई कर रहे हो तो तुम अच्छे इंसान नहीं हो। ये इस एसे में भगत सिंह ने बोला है, अगर तुम अपने मतलब के लिए कर रहे हो तो तुम अच्छे इंसान नहीं हो। फिर वो बात करते हैं कि पुनर्जन्म की। उन्होंने कहा कि बाकी सारे धर्मों को तो हम आराम से गलत प्रूव कर सकते हैं, इन्होंने पुनर्जन्म का एक कंसेप्ट डाल दिया है कि भैया आप अच्छा करोगे तो आप आगे अच्छे जन्म में जाओगे। तो कह रहे हैं चलो इस थ्योरी को लेके चलते हैं। कहते पहली बात, कौन मानेगा कि मैं पिछले जन्म में डोंकी था, मैं गधा था और मैंने अच्छे कर्म करे तो मैं आगे इंसान बना, या कौन ये मानेगा कि मैं अब गलत कर्म कर रहा हूं तो मैं अगले जन्म में गधा बनूंगा। कह रहे पहली बात, आपको पिछला जन्म याद ही नहीं रहता तो सजा किस बात की और रिवॉर्ड किस बात का। आपको अगर याद ही नहीं है तो कैसे पता लगेगा कि आपको सजा मिल रही है या आपको रिवॉर्ड मिल रहा है, इसको कंफर्म कैसे करोगे। फिर वो बात करते हैं अंग्रेज़ों की। कहते हैं अगर भगवान इतना ही अच्छा है, इतना ही भलाई चाहता है, तो अंग्रेज़ों के दिमाग में ये क्यों नहीं डाल देता कि हम अत्याचार कर रहे हैं, हम जो हैं ये गुलाम बना रखा है, हम गलत गलत कर रहे हैं, उनके दिल से वो चीज़ निकाल दे और अच्छा ही डाल दे उनके दिमाग में ताकि वो देश को आज़ाद कर दे हमारे। ये क्यों नहीं करता भगवान? तो कह रहे हैं इसमें दो ऑप्शंस हैं, या तो भगवान की मर्जी है, अगर भगवान की मर्जी है तो भगवान उन अंग्रेज़ों से अलग नहीं है, अंग्रेज़ भी इंजॉय कर रहे हैं, भगवान भी इंजॉय कर रहे हैं हमारी गुलामी को, हमारी स्लेवरी को। या फिर अगर तुम ये कहते हो कि भगवान ने फ्री will दी है इंसानों को, इंसानों की मर्जी है जो वो करना चाहें वो करे, that means भगवान जो है ओमनीपोटेंट, यानी कि भगवान की मर्जी कुछ जगहों पे नहीं चलती है, भगवान अपने आप को बांध के रखता है, तो that means कि भगवान जो है बंधा हुआ है रूल से। तो भगत सिंह जो है इन चीज़ों की बात करते हैं, फिलोसफिकली सोचने की कोशिश करते हैं इस बारे में। बहुत मैं रिकमेंड करूंगा कि ये ज़रूर ऐसे पढ़ें एक बार, भगत सिंह का पॉइंट ऑफ व्यू ज़रूर लेके दें। मैं देखा है कितने इंस्टाग्रामर्स भगत सिंह की टी शर्ट डाल के और पता नहीं क्या क्या देशभक्ति की बातें करते हैं और हर तरीके से बात करते हैं, धर्म की बात करते हैं, और कभी उन्होंने शायद पढ़ा नहीं भगत सिंह के बारे में एक शब्द भी कि वो कभी धर्म के साथ थे ही नहीं, हमेशा से धर्म से वो दूर हटे हैं। He was an atheist. वो ना तो वो सरदार थे कॉलेज में, ना वो हिंदू थे, ना वो मुस्लिम थे, वो किसी प्रकार का कोई धर्म पे विश्वास नहीं करते थे। इनफैक्ट धर्मों के बिल्कुल खिलाफ थे वो।
ये भगत सिंह की स्टोरी है, प्लीज रीड करें, पढ़ें। भगत सिंह की टी शर्ट पहनने से कुछ नहीं होता, ठीक है। भगत सिंह की तरह मूछें रख के ऐसे ताव देने से कुछ नहीं होता। उनके दिमाग को फॉलो करो, उनकी आइडियोलॉजी को फॉलो करो। भगत सिंह का नाम आपने बहुत सुना है, लेकिन उसके बारे में पढ़ा बहुत ही कम है, बिल्कुल भी नहीं पढ़ा। ये किताब खरीदो अमेजॉन से, सौ रुपये की या दो सौ रुपये की किताब है, इतना तो आप अफोर्ड कर ही सकते हो। अगर इतने बड़े भक्त हो आप भगत सिंह के, तो मैं ये कहूँगा कि उनकी आइडियोलॉजी को फॉलो करो। Thank you.